इसलिए बनास बनाना शुरू करते हैं इसके लिए दोस्तों हम सब्जियां लेंगे कूपसारी क्योंकि यह चाहेंगे इसमें फाइबर ज्याता हो और इसमें बहुत साथ न्यूट्रेंस हो क्रंच भी बहुत अच्छा और टेस्ट भी ज्यादा अच्छा तो सब्सक्राइब में ले रही हूं टमाटर प्याज तीनो रंग की शिम्ला में थोड़े सलात के पत्ते खीरा और दोस्तों यह दिखें मैं ले रही हूं राउन प्रे अधर है किसी च्छान नी में डालने के बाद इपिना सोचे कि डैवी सारा इसी चंड़ी में निकल जाएगा दही खुद बाखुद सील कर देगा और सिर्फ पानी दोस्तों ड्रेन होगा बाकि ऑपर रह जाएगा तो आप इस तरीके से दाई चाने में डालें उसे इस ततर फिर्फिज में दो से तीन घंटे रखे जितना जाधा रखेंगी उतना जाधा पाण निकलेगा उतना थिक दई हमें मिलेगा हंकट तयार चाहेगा दिक हंकट तयार है मैं इसे एक बरतर में निकाल रही हूं यह मैंने बहुत ज्यादा थिक नहीं किया है थोड़ा क्रीमि से त्यार हो जाएगा कि दही को बहुत अच्छे से बीट कर लिया मैं इसमें डालूंगी बारीक कटवा धनिया और पदीना देखिए मैंने जो धनियों पदीनी के पते रखे तो बहुत बारीक काट लिया है इन्हें अब मिक्स कर लेते हैं इससे जो यॉगर्ट स्प्रेड य अब इसमें ज़्यार डाल सकती है काली मिर्ज प्रिया अब कर लेते हैं कंड़ेश कर लेते हैं अब हम सेंडविच बनाते हैं आप चाहएं तो अगर डाइट नहीं कर रहे है तो थोड़ा सा बटर लगा सकते हैं ब्रेट पर पहले लिए डिरेक्ली स्प्रेड लगा रही पर लगाएं अपनी पसंद की सभी सबजियां जो आपको लगती है जैसे टमाटर थोड़े से लेटस यानि सलाथ के पत्ते आप बंगों भी लगा सकती है इसमें अगर आपको दोसों प्याज अच्छा लगता है प्याज लगाएं कैपसिकम से बहुत जल्दी वेट लॉस होता है तो आप कैपसिकम लगाएं ग्रीन या कोई भी प्याज लगारें अगर आप प्याज नहीं खाती तो आप इसे अपनी पसंद की कोई भी सबजी लगाएं अब पनीर लगारी है तो यह पनीर के मैं तीन से चार स्लाइस दाओ न भी सब्सक्राइब आधा यूं से मनें वाटर, बिल्कम इस्ट अमने इस्टमाल नहीं किया और मैंने व्रह बिल्कम से ऐस्तभी जबने वेडाईट नहींकर लोग चैटर केड़म मनें तेक कि उल्क महिं दोस्ती है और मैंने हैं काती गो ह्तनी के साथ जूतनार से भाजलब लेकिन आपके टेस्ट वर्स को भी रखेगा तो इस उमीद के साथ कि आपी सेंडविच जरू सब्सक्राइब करें लाइक करें आपको बहुत बहुत शुक्रिया झाल झाल